जम्मू कश्मीर से कन्या कुमारी तक, एहमदाबाद से अगरतला तक बिग ब्लेस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान भारतिय किसान, गेहु की अपनी नई फसल को राज्य के भंडार के बजाए नीची वेपारियों को बेच रही है क्योंकि वैश्विक सर पर गेहु की कीमत में आया उच्छाल, भारतिय किसानों को निर्यात का मौका दे रहा है यूकरेन पर रूस के आकरवन के बाद मजबूत मांग का मतलब है कि उतपादकों को उनकी फसलों के लिए अब तक की सबसे अधिक कीमत मिल रही है साथ ही राज्य की अनाज खरीद एजेंसी पर दबाव भी कम हो रहा है अच्छा समय आ गया है क्योंकि पवार और उनके साथियों ने रिकॉर्ड गिहूं की फसल उगाई है जिससे उतपादकों को अनाज बेचने का ये बैतर अफसर मिल रहा है MSP का जिक्र करते वे उन्होंने कहा कि वैश्वी कीमते अब तक के उच्छ तमस्तर पर है लंबे समय के बाद वैपारी MSP से अधिक वुक्तान करने के लिए तयार है MSP पर भारती खादे निगम या निकी FCI किसानों से अनाज खरी दिता है भारत के गेहूं की बढ़ते निर्यात ने हमारे जैसे किसानों की काफी मदद की है किसानों को काफी अच्छ रिटर्न भी मिल रहा है मद्य परदेश में एक अनाज बजार में गेहूं उतारते वक्त किसान ने कहा कि वैश्विक सर पर गेहूं की कीमतों में लगबग 50 फृष्दी की विर्दी हुई है इससे पहले भारत को अनाज के निर्यात के लिए संघर्ष करना पड़ता था क्योंकि MSP में वार्षिक विर्दी ने भारती गेहूं को दूसरों की तुलना में अधिक महगा बना दिया गया था लेकिन उच अंतराश्य कीमतों लगातार रिकॉर्ड फसलों डॉलर के मुकाबले कमजोर रुपे और बहतर आंत्री ग्रसद के दुरलब संघम ने भारत से शिप्मेंट को आकर्शक बना दिया है खादय और क्रिशी वेफसाई ओलम एग्रो इंडिया की उपाद्यक्ष का कहना है कि भारत के लिए निर्याद करने का एक सुनेरा अफसर है भारत ने किसानों से रिकॉर्ड 43.3-4 मिलियन टर्न गेहूं खरीदने के लिए 856 अरब रुपे खर्च किये हैं ब्यूर्ट पोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी यरəं हूंऑ झाल ब्यूर्ट, मार्केट ब्युक्षण से ऱणिछानी की लिए की साथ同व पोर्टर, मार्केट लिए, ब्यूर्ट, रिन्स better,